ये कल भी चोर थे, आज भी चोर हैं और रहेंगे।
ये नून लीग का झंडा आपने पकड़ा।
यहाँ से निकलो, यहाँ से निकल जाओ, वरना मैं एम एस एफ के लड़कों को बुलवाऊंगा। इधर ही एम एस एफ का कैंप है, लड़कों को बुलवा के इनको फैंटी लगवाऊंगा।
ये हमने सारों को देख लिया।
मियाँ साहब को पहले तीन दफ़ा नहीं देखा?
सर इंशाल्लाह आप इस बार देखिएगा ज़रूर, मायूस नहीं करेंगे आपको इंशाल्लाह।
यानी आप मानते हैं कि सोलह महीने में मायूस हुई है कौन? और वज़ीर आज़म कौन?
वज़ीर आज़म की बात नहीं है, वज़ीर आज़म अगर
तो कौन मुल्क कौन संभालता है?
मुल्क तो वज़ीर आज़म संभालता है।
तो फिर कौन था वज़ीर?
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ था।
तो शहबाज शरीफ मियाँ साहब के भाई नहीं है?
मियाँ साहब की भाई है, मगर nawaz sharif का अलग स्ट्रेटजी होता है। शहबाज
मैं अली हसन हूँ, आप देख रहे हैं Neutrals. नाज़रीन, इस वक्त हम यादगार में मौजूद हैं Minar e pakistan पे और इक्कीस अक्टूबर को यहाँ पे Jalsa है। एक दिन पहले हम यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे इंतज़ामात वगैरह देखने के लिए आए थे। आप मेरे अकब में देख सकते हैं स्टेज जो है वो सज चुका है और इस वक्त आप देख रहे हैं कि स्टेज बिल्कुल तैयार है और काफ़ी यहाँ पे मीडिया शीडिया मौजूद है और स्टेज के ऊपर एक बुलेट प्रूफ कैबिन भी पड़ा हुआ है, शायद ये मियाँ साहब के लिए रखा गया है। हालांकि उनकी जान को बज़ाहिर कोई ख़तरा तो नहीं है, आ, लेकिन फिर भी ये रखा गया। मियाँ साहब वैसे भी बुलेट प्रूफ कैबिन के पीछे से ही अक्सर ख़िताब करते हैं। और अभी तो नग़मे वगैरह रुक गए हैं, लेकिन ऊपर काफ़ी जो है वो बच्चे भी थे और बाकायदा एक टेबलो टाइप पेश किया जा रहा था और रिहर्सल की जा रही थी। और बाकी ये इंतज़ामात है। इसके अलावा आपको मज़ीद दिखाते हैं। यहाँ मेरे पीछे देख सकते हैं एक सरकारी गाड़ी आ रही है और जैसा कि कहा जाता है कि मुकम्मल सरकारी जो है वो सहूलतकारी फ़राहम की जा रही है मियाँ साहब को और उनकी जमात को, और सरकारी वसाइल जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो अभी ये एक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की पोटोहार जीप आपने देखी आई है और इसमें से एक साहब जो हैं वो उतर के जा रहे हैं। उधर दिखाइएगा वो जिसने फ़ोन कान को लगाया हुआ है। और इसी तरह से मज़ीद आपको दिखाते हैं Jalsa गाह में और क्या क्या चल रहा है। आप मेरे अकब में देख सकते हैं काफ़ी सारी कुर्सियाँ यहाँ पे गोल मेज़ की तर्ज पे लगाई गई हैं, जिस तरह के वलीमे वगैरह पे, शादी वगैरह पे हम अक्सर देखते हैं। और यहाँ पे कुछ कैंप्स वगैरह भी हैं। और पिछले दिनों भी जब एक Jalsa था मुस्लिम लीग नून का ठोकर न्याज बेग पे, वहाँ पे भी इसी तरह से कुर्सियाँ वगैरह लगाई गई थी और खाना जो है वो वाफर मिकदार में वहाँ पे बांटा गया था। और अभी भी इसी तरह से लग रहा है कि शायद यहाँ पे भी खाने का वसी इंतज़ाम हो। वैसे मुस्लिम लीग नून का ट्रेडमार्क बन चुका है खाना, क्योंकि इनके जलसों में ये एक नई हमने चीज़ देखी है जो कि पहले तो नहीं थी नज़र आती, बिरयानी वगैरह की हद तक थी, लेकिन अब मुकम्मल जो है वो शादी की तर्ज का खाना फराहम किया जाता है आए गए आए हुए अपने जो भी कारकुनान हैं उन्हें।
हम मुल्तान से आए भाईजान।
भाईजान कहाँ से आए हैं? मुल्तान से एक दिन पहले ही आ गए हैं, क्या वजह है?
जी जी बिल्कुल, मियाँ साहब की खुशी में एक दिन हम पहले ही आ गए।
किसके साथ आए हैं?
बस वो हम अकेले ही हैं। जी जी, बाकी पार्टी वो आज आ रही थी, मैंने कल ही आ गया था मैं इधर।
अकेले आए हैं? क्या वजह है, क्यों मियाँ साहब को support करने आए?
बस मियाँ साहब को support हम बहुत ज़्यादा करते हैं,
क्यों करते हैं ये जानना चाह रहा हूँ।
बहुत ही अच्छे बंदे हैं, बहुत अच्छा काम किया उन लोगों ने।
क्या काम किया,
बाकी काम जो आपको नज़र आ रहा है सारे बहुत ही अच्छे काम उन लोगों ने किए।
कौन से, कोई बता भी देना।
सर ऑरेंज लाइन चलवाई उन लोगों ने, और उसके बाद मेट्रो बनाई चलाई, और उसके बाद सर मोटरवे बनवाया, और इसके अलावा दीगर बहुत लाहौर उनका ही सारा support कर रहा है इंशाल्लाह। और कल जलसे में देखना आप, पूरी जगह पूरी अवाम ही अवाम होगी इंशाल्लाह।
अच्छा ये बताएं, आपने कहा कि मियाँ साहब जो है उन्होंने बहुत सारे काम किए हैं और अब मियाँ साहब तीसरी दफ़ा, तीन दफ़ा तो वज़ीर आज़म बन चुके हैं, अब आ रहे हैं चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने के लिए, ठीक है।
जी जी बोलिए। जी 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 बिल्कुल। जी जी
मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि तीन दफ़ा में अगर Pakistan के हालात मियाँ साहब नहीं बेहतर कर सके तो चौथी दफ़ा ऐसा क्या करेंगे जो बेहतर हो जाएंगे,
इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह आप इस बार देखेंगे बहुत ही अच्छे हालात हो जाएंगे इंशाल्लाह।
कैसे, ये जानना चाह।
सर वो आएंगे ना इंशाल्लाह, वो अपनी तकरीर में बताएंगे इंशाल्लाह बहुत अच्छे हालात हो जाएंगे, आप देखिएगा
अगर हालात अच्छे होने होते तो जो मियाँ साहब के भाई ने सोलह महीने हुकूमत की है उसमें नहीं थे हो सकते?
सर। इंशाल्लाह आप इस बार देखिएगा ज़रूर, मायूस नहीं करेंगे आपको इंशाल्लाह।
यानी आप मानते हैं कि सोलह महीने में मायूस हुई है कौम,
नहीं नहीं, अभी इंशाल्लाह मायूस नहीं होंगी अवाम।
अभी नहीं होगी?
नहीं नहीं बिल्कुल, अभी इंशाल्लाह अच्छे हालात बनेंगे।
जी आप क्या कहेंगे?
ये कल भी चोर थे, आज भी चोर हैं और रहेंगे।
ये नून लीग का झंडा आपने पकड़ा हुआ है।
ये झंडा बेच रहे हैं, कोई उनके बाप का नहीं है, पैसे से बेच रहे हैं, फ्री में नहीं दे रहे हैं।
अच्छा, मुझे लगा आप नून लीग के सपोर्टर हैं।
नहीं, सपोर्टर नहीं है। जो सच्चा होगा उसके सपोर्टर हैं, हमायती हैं, उसके साथ खड़े हैं, खून भी देने को तैयार हैं। जो चोर होगा, जो भाग जाएगा, जो अदालतों का इश्तिहारी होगा, उसके हम साथ नहीं देंगे।
नहीं, आप उन्हें चोर क्यों कहते हैं?
चोर साहब ज़ाहिर है, जब अदालतों ने उनको इलाज के लिए भेजा था, उनका हक बनता था वापस आना। अभी सब कुछ ख़राब हो गया है, महंगाई इतनी हो गई है, लोग बेचारे सड़क सड़कों पे भिखारी बने हुए हैं, बेरोज़गार हैं। अभी क्या करेगा nawaz sharif, बताओ क्या करेगा इधर आके? कुछ भी नहीं करेगा। ये लॉलीपॉप दे रहे हैं लोगों को। अवाम जो अक्लमंद अवाम नहीं इधर आएगी, जलसे में नहीं आएगी,
अकलमंद अवाम जलसे में नहीं आएगी,
नहीं आएगी यार। आयो एंजॉयमेंट करने वाले आएंगे, हाँ एंजॉयमेंट करेंगे।
यानी इंजॉयमेंट करने वाले आएंगे। जी शुक्रिया। से आए हैं?
स्वात से।
मियाँ साहब के लिए आए हैं?
हाँ, मियाँ साहब के लिए आए हैं।
वाह क्या बात है, स्वात से आप स्पेशल मियाँ साहब के लिए आए हैं, क्या वजह है?
बस वजह ये है कि हमने सारों को देख लिया, लोग मियाँ साहब को भी देख लिया था, मगर मियाँ साहब जब थे तो आवाम के लिए रिलीफ था।
मियाँ साहब को पहले तीन दफ़ा नहीं देखा?
आप खुद देख लो मियाँ साहब का दौर, आवाम के लिए रिलीफ था।
पिछले ये जो पिछले सोलह महीने गुजरे हैं ये किसका दौर था?
ये तो पी डी एम का दौर था।
तो पी डी एम के सरबराह वो वज़ीर आज़म कौन थे?
वज़ीर आज़म की बात नहीं है, वज़ीर आज़म अगर
नहीं तो कौन मुल्क कौन संभालता है?
मुल्क तो वज़ीर आज़म संभालता है, मगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ था।
तो फिर कौन था वज़ीर आज़म? तो शहबाज शरीफ मियाँ साहब के भाई नहीं हैं?
मियाँ साहब की भाई है, मगर nawaz sharif का अलग स्ट्रेटजी होता है, शहबाज शरीफ का अलग होता है,
देखें मियाँ देखें देखें शहबाज शरीफ साहब जो थे वो जब भी कोई फ़ैसला होता था, कोई बात होती थी मुल्क के बारे में, कोई भी आ, करना होता था मामला डिस्कस करना होता था, london जाके बड़े भाई से डिस्कस करते थे, ऐसे है या नहीं?
ऐसे है। मगर nawaz sharif का नहीं, nawaz sharif का अपना स्ट्रेटजी होता है।
तो फिर आप क्यों
जब बंदा खुद एक जगह पर होता है तो वो अपने फैसले खुद करता है, बाई बाई होता है।
नहीं? तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ, देखिए आपने कहा छोटा भाई बड़े भाई से पूछ के चलता रहा है, ऐसे है या नहीं?
मगर ये ऐसे है, मगर ये सियासत है। एक दफ़ा आप भाई से पूछेंगे, भाई की बात होती है। असल वजह तो आपको पता है कि कौन मुल्क चला रहा है,
कौन कौन चला रहा है?
आपको आपको वाज़ी पता है कि कौन चलाते हैं, <laughs> आपको पता है, सारों को पता है कि कौन चलाते हैं।
नहीं मुझे नहीं पता, आप बता दें।
मगर अगर nawaz sharif आ जाता है तो बंदा बिजनेसमैन है, बिजनेसमैन बिजनेस के हिसाब से मुल्क चलाता है। वो ये नहीं देखता कि ये इंडिया है, ये ऑस्ट्रेलिया, ये अमेरिका है, सारों के साथ ताल्लुकात सबको लेकर चलना पड़ता है। हमारे लिए बात ये है कि nawaz sharif हो, इमरान खान हो, जो भी हो, कि अवाम के लिए रिलीफ आए। मेन चीज़ अवाम की रिलीफ की है। अब हम देखते हैं nawaz sharif आता है, nawaz sharif के दौर में आप देखते हो पेट्रोल कितने था, पचहत्तर अस्सी।
अच्छा, इस तरह आपने बात की nawaz sharif के दौर में पेट्रोल कम था, इस तरह तो हम मज़ीद पीछे चले जाएंगे। सदर आसिफ अली ज़रदारी के दौर में कितना रेट था पेट्रोल?
वो बहुत पीछे आप नहीं जा सकते ना। nawaz sharif
बहुत पीछे का, nawaz sharif के दौर से ही पीछे गया हूँ
nawaz sharif की बात करो ना आप, ज़रदारी की, मगर nawaz sharif
सर। इस तरह देखें, इस तरह तो पीछे जाते जाएंगे तो बहुत कुछ नीचे चलता जाएगा, फिर इस तरह ज़रदारी को support करने लग जाएंगे, फिर मुशर्रफ के दौर में जाएंगे तो और मज़ीद कम हो जाएंगे।
नहीं, support की बात नहीं है। आप nawaz sharif और इमरान खान का कंपैरिजन करते हो ना,
मैं nawaz sharif और इमरान खान का कंपैरिजन करने ही नहीं आया, मैं सिर्फ nawaz sharif का Jalsa, nawaz sharif की बात करने आया।
बस बात तो यही है कि सब लोगों को nawaz sharif चाहिए। उन्होंने गलती ये की कि वो बाहर चला गया, और असल बात है अगर अब वो फिर आ जाए तो अवाम तो कह रहे कि बीमार थे, इस वजह से बाहर गए थे।
क्यों बाहर क्यों गए थे? आप कह सकते हैं कैमरे में देख के मियाँ साहब वाकई बीमार थे।
तो बीमार थे ना, अगर बीमार नहीं थे तो इमरान खान ने खुद उसको छोड़ दिया है बाहर। अगर वो बीमार ना होते तो नहीं छोड़ते उसको।
नहीं, इमरान खान ने तो नहीं ना छोड़ा, इमरान खान ने तो नहीं छोड़ा, अदालत ने कहा था ना, अदालत के आगे तो वज़ीर आज़म को भी सरेंडर करना पड़ता।
किसने, वज़ीर आज़म कौन था? तो वज़ीर आज़म कौन था? तो फिर वज़ीर आज़म ही नहीं आता, अदालत ही अदालत होता है। सबसे बड़ा अदालत होता है कि वज़ीर आज़म होता है।
अदालत
तो वज़ीर आज़म फिर बैठा क्यों है कि अदालत होता है?
अदालत के सामने वज़ीर आज़म जो है वो अपनी बात नहीं मनवा।
साइन इमरान खान ने किया है, बाहर जाने का साइन इमरान खान ने किया है।
सर आप गलत बात कर रहे हैं। अदालत ने फोर्स किया था हुकूमत को कि इसे भेजा जाए। अगर अदालत
तो अदालत अदालत होता है ना, अदालत को पता होगा कि वो बीमार है।
देखे, अदालत सबसे ऊपर होती है, अदालत के अहकामात मानना हर किसी के ऊपर फ़र्ज़ होता है।
अच्छा, तो अदालत को पता होगा कि वो बीमार है कि नहीं है, इसलिए अदालत ने इजाज़त दी कि वो उसको बाहर छोड़ दो। बीमार था इस वजह से
मैं अच्छा, मैं सिर्फ आपसे जानना चाह रहा हूँ, मियाँ साहब बीमार है थे या नहीं?
बीमार थे
चार साल मियाँ साहब वहाँ पे रहे, आपने कभी उन्हें किसी हॉस्पिटल में जाते देखा?
तो वो तो ये बात गलत है कि उसने चार साल गुजारे। अगर वो ठीक होता तो उसको एक साल के अंदर वापस मुल्क आना चाहिए होता।
शुक्रिया। क्या कहना चाह रहे हैं आप?
जी उधर बात कर रहा था एक बंदा, वो कह रहा था कि मैं गर्दन कटवाने के लिए तैयार हूँ मियाँ साहब के लिए। तो दूसरे ने बोला कि मैं पाँच सौ रुपया देता हूँ, जाओ छुरी लेके आओ, अपनी गर्दन काट के दिखाओ। तो तीसरा बंदा बीच में आ गया और कहने लगा कि यहाँ से निकलो, यहाँ से निकल जाओ, वरना मैं एम एस एफ के लड़कों को बुलवाऊंगा, इधर ही एम एस एफ का कैंप है, लड़कों को बुलवा के इनको फेंटी लगवाऊंगा।
ये जिस बंदे ने कहा था मैं पाँच सौ देता हूँ, उसे कहा गया है?
हाँ, उससे कहा गया,
अच्छा, यानी कि धमकी वगैरह दी गई है।
धमकी दी गई है।
एम एस एफ के लोग यहाँ पे कैंपों में रखे गए हैं।
बिल्कुल कैंपों में रखे गए हैं, अलहदा अलहदा ज़िलों से स्टूडेंट मंगवाए गए हैं, जो बदमाश लोग हैं उनको बुलवा के यहाँ पे रखा गया है। और खुल के खुल के कोई बंदा बात नहीं कर सकता यहाँ पे।
ये एक ऐनी शाहिद यहाँ पे। जी जी, तो आप क्यों कर रहे हैं?
मैं कर रहा हूँ, मुझे कौन सा डर है इनका?
छोटे छोटे बच्चे हैं आपके, अगर आपके ऊपर भी आके जैसे आप बता रहे हैं,
भाई मैं नहीं डरता इनसे।
ये भाई बता रहे हैं कि यहाँ पे कुछ लोग जो हैं वो धमकियाँ वगैरह भी लगा रहे हैं, अगर मियाँ साहब के ख़िलाफ़ कोई बात करता है या कोई और बयानिए के ऊपर बात करता है तो उसे धमकी दी जाती है कि आपको यहाँ पे एम एस एफ के लोग हमने यहाँ पे रखे हुए हैं और उनको कैंपों से निकाल के लाएंगे और आपके ऊपर आपको पकड़ेंगे और तशद्दुद वगैरह करवाएंगे। इसकी सदाकत क्या है ये तो हम नहीं जानते, लेकिन यहाँ पे कैंप्स वगैरह लगे मैंने देखे ज़रूर हैं और आपको भी मैंने वीडियो में दिखा दिया। बच्चे को ना अंदर थप्पड़ मारे जा रहे थे। थप्पड़ मारे हैं आपको?
जी हाँ, वो नहीं, मैंने क्या है, शहबाज शरीफ nawaz sharif तो अंदर वरन ना दो, उसने सारी मुल्क तो लूटा है।
क्यों मारे हैं?
तो आते ये लोग तेरे आपने क्यों ऐसी बोला है News में? तो मैंने तो मैंने अच्छा बोला है, इसने हमारे मुल्क को हमारे बच्चों तो सब तो हराम के पैसों से ये जगह बनाई इसने, इसी वजह से इसने हराम के पैसे दिए इस जगह पर।
तो इस वजह से आपको मारा?
ये मैंने बस ये क्या है, nawaz sharif को अंदर वरन ना दो, क्योंकि इसने सारी आवाम तो लूटा है। तो ये जब मैं पढ़ा देता तो ये लोग सामने आ रहे थे, कह रहे थे आपने क्यों ऐसे बोला है। मैं तो मैंने अच्छा बात किया है, बुरा बात नहीं किया है। असल से उन लोगों ने हमें लूटा है तो हमने ये बात की है। तो वो कह रहे तुमने क्यों किया, तो मुझे थप्पड़ मारने लग गए थे।
ये देखें जी, बच्चे का मुंह भी लाल है। ठीक है, थोड़ा इस तरफ को करो मुंह, या आपको अगर नज़र आ रहा हो मुंह पे।